इटली के पूर्वी सिसिली के समुद्र में दो टन कोकेन तैरता हुआ पाया गया। दो टन कोकेन की कीमत मार्केट के अनुसार करीब 440 मिलियन यूरो आंकी गई है। इस कोकेन को इटली के कस्टम पुलिस अधिकारियों ने 17 अप्रैल को जब्त किया। इटली के लोकल अखबार के बयान में कहा गया है कि कोकेन को लगभग 70 वाटरप्रूफ पैकेट में डाला गया था। पैकेट को बहुत ही सावधानी पूर्वक सील किया गया था। मछुआरों के जाल की मदद से एक साथ रखा गया था और चमकदार सिग्नलिंग डिवाइस से लैस था। कोकेन के पैकेट की पैकेजिंग स्टाइल और इसमें लगे ट्रैकिंग सिस्टम से पुलिस को शक हुआ और इसके बाद ही पुलिस ने जांच शुरू की। इटली पुलिस ने साल 2021 में भी 20 टन कोकेन समुद्र से जब्त किया था। इटालियन पुलिस ने पूरे साल 2021 में ड्रग्स के बारे में जानकारी को इंटरसेप्ट करने में कामयाबी हासिल की थी। इटली के एंटी ड्रग्स यूनिट ने पिछले साल 2022 में जून के दौरान जारी आंकड़ों में इस बात की जानकारी दी। वहीं इटली के पुलिस अधिकारियों ने जानकारी दी कि साल 2021 में ही सबसे ज्यादा ड्रग्स हासिल हुए थे। इटली में कोकेन की बरामदगी में साल 2018 के मुकाबले पांच गुना से अधिक बढ़ गई है। इटली में साल 2018 में तीन दशमलव छह टन कोकेन को पुलिस ने जब्त किया था। इटली के पुलिस डेटा के अनुसार इटली को एक प्रमुख ड्रग सप्लाई रूट के तौर पर किया जाता है। यहाँ ड्रग्स के मामले में बाल्कन आपराधिक गिरोह पूरी तरह से सक्रिय रहता है। वहीं इटली में मिले दो टन कोकेन को लेकर देश के उप प्रधानमंत्री माटेओ साल्विनी ने ट्वीट करके बधाई देते हुए कहा कि इस असाधारण ऑपरेशन के लिए गार्डिया डी फिनांजा को बधाई। मैं ऐसे सभी तरह के अवैध कामों के खिलाफ हूँ। ऐसी और खबरों के लिए देखते रहिए Jus Hindi और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही अपना फीडबैक हमें info at Jus Broadcasting dot com पर मेल कर सकते हैं।